नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। इन किसानों के लिए बुरी खबर। जी हां दोस्तों, यदि आप भी एक किसान हैं और भारत के किसी भी राज्य में रहकर आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ज़रूरी है। जैसे कि आप नोटिफिकेशन देख रहे हैं, pm kisan yojana बदलाव, केवल इन किसानों को छोड़कर 14वीं किस्त के ₹2000 रुपये इन किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र होने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, इस बार किन किसानों को छोड़ा जा रहा है जिनको लाभ नहीं मिल पाएगा और किन किसानों को सरकार यहाँ पर लाभ देने जा रही है, दोनों को जानकारी आपको मिलने जा रही है। आप वीडियो को अंत तक देखिएगा तभी जानकारी आप अच्छे से जान पाएंगे। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इस समय हम आपको प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत पोर्टल पर लेकर आ चुके हैं। यह योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई है। तो यहाँ पर आपको भी अपना स्टेटस चेक कर लेना है, कैसे उसका भी तरीका आपको बताया जाएगा। देखिए यहाँ पर हमने जो सबसे पहले आपको दिखाना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, वह यहाँ पर आप समझिएगा। देखिए सबसे पहले यहाँ पर व्यक्तिगत जानकारी होती है, पर्सनल डिटेल लाभार्थियों की, यहाँ पर किसानों की, जैसे कि पंजीकरण संख्या है, पंजीकरण की तारीख किस तारीख में आपका पंजीकरण हुआ था, किसान का नाम है, पिता या पति या पत्नी का नाम जो यहाँ पर दिया हुआ है आपको मालूम हो जाएगा जब आप चेक करेंगे। और यहाँ पर जो आपका एड्रेस है, पता है, आपका मोबाइल नंबर यहाँ इस प्रकार से चेक कर सकते हैं। अब यहाँ से हम स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। देखिए जब हम यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे, स्क्रॉल डाउन होने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा है पात्रता की स्थिति, यानी कि योग्यता, एलिजिबिलिटी, आप योग्यता है इस योजना का लाभ लेने के लिए या फिर नहीं है। तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों को आपको देख लेना है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर लिखा है भूमि बोना, यानी कि Land seeding. जिन किसानों का यहाँ पर इस प्रकार से गलत हो रहा है उनको भी लाभ नहीं मिले मिल पाएगा, ध्यान से समझते रहिएगा। अब यहाँ पर दूसरा लिखा है ekyc की स्थिति, इन्होंने अपना ekyc भी नहीं कराया है तो उनको लाभ नहीं मिल पाएगा। अब यहाँ पर कह रहा है आधार बैंक खाते की स्थिति, यानी कि इन्होंने अपने जिस बैंक में इनका इस योजना का पैसा आता है उन्होंने अपने बैंक में आधार लिंक नहीं कराया है, तो ये भी यहाँ पर गलत हो रहा है। देखिए इन गलतियों की वजह से जितने भी किसान हैं, यदि जांच के दौरान, यदि जब आप अपना स्टेटस चेक करेंगे, यदि जांच के दौरान आपकी भी कुछ इसी प्रकार से गलतियां पाई जाती हैं तो आपको भी लाभ इस योजना का, यानी कि 14वीं किस्त के ₹2000 रुपये नहीं मिल पाएंगे। तो ये सभी चीज़ें आपको देख लेना है। अब यहाँ पर लिखा है देखिए अस्वीकरण, यदि आपने हाल ही में अपने आधार नंबर को अपने बैंक खाते से लिंक कराया है। देखिए दोस्तों, हम हम यहाँ हम यहाँ पर आपको एक बार फिर से बताते हैं, यदि आपने हाल ही में अपना आधार नंबर को अपने बैंक खाते से लिंक किया है तो कृपया इस पोर्टल पर प्रदर्शित होने के लिए पंद्रह दिनों तक का प्रतीक्षा करें, यानी कि पंद्रह दिनों बाद यहाँ पर इंतजार करना होगा और यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। जब यहाँ पर अपडेट हो जाएगा तो यहाँ पर राइट का निशान लग जाएगा। और जिनका ekyc हो जाता है तो ekyc होने के बाद ग्रीन होने के बाद यहाँ पर राइट का निशान लग जाएगा। जिसका यहाँ पर Land seeding का कार्य पूरा है तो यहाँ पर राइट का निशान लग जाएगा। तो ये सब चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों ये तो आपने समझ लिया है कि किन किसानों को लाभ नहीं मिल पाएगा। जिनकी भी इस प्रकार से गलतियां पाई जाती है उनको भी किसी किसान, कोई भी किसान हो तो यहाँ पर उनको लाभ नहीं मिल पाएगा भविष्य में भी, और ना ही 14वीं किस्त के 2000 रुपये उनको मिल पाएंगे। और अब बात कर लेते हैं यहाँ पर किन लाभार्थियों को 14वीं किस्त यानी कि 14th installment के 2000 रुपये सरकार देगी, बैंक खाते में यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे, उसके बारे में आप भी समझ लीजिए। देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर हम दूसरे किसान का आपको स्टेटस दिखा रहे हैं, बेनिफिशरी स्टेटस। यहाँ पर देखिए एलिजिबिलिटी स्टेटस, देखिए यहाँ पर लिखा है Land seeding का कार्य, यानी कि इन किसान का Land seeding कार्य यस है, ये भी सही है। आधार बैंक सीडिंग स्टेटस इनका ये भी सही है। देखिए यहाँ पर ये सभी चीज़ इनकी सही पाई जाती है। अब तीसरा कहता है ekyc स्टेटस, तो इनका ये भी सही है। देखिए तीन चीज़ें अब तक यहाँ पर इनकी सही हो चुकी है। हम नीचे लिए चलते हैं। अब जैसे हम नीचे लिए चलेंगे, नीचे लेने चलने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा है अब तक इन किसान को 13 इंस्टॉलमेंट मिल चुकी है। अब जिनको थर्टीन्थ इंस्टॉलमेंट के 2000 रुपये मिल चुके हैं, अब वह अपने 14th installment के 2000 रुपये का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि आपको कितनी किस्त मिली है, कितनी रह रही है। अब यहाँ पर देखिए latest installment detail, FTO process right, तो यहाँ पर ये चार चीज़ें आपकी सही होनी चाहिए, यानी कि FTO process ये भी आपका सही होना चाहिए, आपका ekyc सही होना चाहिए, Land seeding का कार्य पूरा होना चाहिए, और यहाँ पर आधार जो स्टेटस है वह भी आ, लिंक है बैंक अकाउंट से, जैसे हमने आपको ऊपर समझाया, तो वह भी आपकी सही होनी चाहिए। इसी यानी जांच के दौरान जिन भी किसान की ये सभी चीज़ें चाहिए चार आ, सही पाई जाती है तो उनको यहाँ पर सरकार 14th installment जब ट्रांसफ़र करेगी उनके बैंक खाते में 2000 रुपये ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे, उनको लाभ दे दिया जाएगा। देखिए दोस्तों, ये तो आपने समझा कि यहाँ पर कैसे आप स्टेटस यानी कि क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी है। अब बात करते हैं कि आप अपना स्टेटस स्वयं घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से बेनिफिशियरी स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है। आपको भी इसी प्रकार से ओपन कर लेना है, चाहे आप किसी भी राज्य के किसान क्यों ना हो। यहाँ पर होने के बाद सबसे पहले आपको लिखना है pm kisan. pm kisan आपको लिखा, आपने लिखा और सर्च कर दिया, जैसे हमने सर्च किया है। यहाँ पर आपको इस वाले आइकन पर क्लिक करना होगा, यानी कि लिंक पर, वेबसाइट का लिंक है, हमने क्लिक किया। क्लिक होने के बाद देखिए प्रोसेस चल चुकी है और यहाँ पर देखिए इस आप यहाँ पर आप देख सकते हैं honourable prime minister release thirteen installment PM Kisan scheme on तेईस फेब दो हज़ार तेईस, यानी कि तेईस फरवरी दो हज़ार तेईस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा यहाँ पर जो तेरहवीं किस्त है वह ट्रांसफ़र कर दी गई थी। अब यहाँ पर आप ekyc कैसे करा सकते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा है e K Y C mandatory for P M Kisan register farmer, यानी कि जितने भी किसान इस योजना का लाभ ले रहे हैं सभी के लिए अनिवार्य है अपना ekyc कराना। आप ओटीपी के माध्यम से ekyc करा सकते हैं इस पोर्टल से ही, या फिर नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर बायोमेट्रिक के माध्यम से आप अपना ekyc पूरा करा सकते हैं। ekyc का ये ऑप्शन है, यहाँ पर आप अपना ekyc करा सकते हैं। अब यहाँ पर आप बेनिफिशियरी स्टेटस देखने के लिए यहाँ पर आपको नीचे आइकन दिखा, दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक होने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया है और एक कैप्चा कोड हमने डाल दिया। ये चेंज होता रहता है, जो आपके सामने है वह यहाँ पर आपको कैप्चा कोड इस कॉलम में डालना होगा। यदि समझ नहीं आ रहा तो यहाँ पर आप इस पर क्लिक कीजिएगा, ये चेंज हो जाएगा। और यहाँ पर आपको गेट डेटा पर क्लिक करना है। जब यहाँ पर हम गेट डेटा पर जैसे हमने क्लिक किया, देखिए क्लिक होने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार से अगला पेज ओपन हुआ है। अब यहाँ से हम स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। देखिए जब यहाँ पर हम स्क्रॉल डाउन करेंगे, स्क्रॉल डाउन होने के बाद नीचे आपको आ जाना है। जब आप नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा ये सभी चीज़ें, ये सभी चीज़ें आपको चेक कर लेनी है। देखिए जैसे हमने आपको बताया, जिनका भी ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है और FTO process वो भी सही है, ये सभी चीज़ें जिसकी भी सही है उनको यहाँ पर 14 इंस्टॉलमेंट के सरकार द्वारा ₹2000 रुपये बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। ये सभी चीज़ें आपको अपना स्टेटस घर बैठे मोबाइल फ़ोन से चेक कर लेना है। यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में निवेदन ये करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।